और मुझे पूरा भरुसा है कि स्री नरेंद्र मोदी और बिहार सरकार मिलकर हम करोना को भगाएंगे और बिहार में विकास को लाएंगे जैन जै भारत वंदे माते धन्यवाद मानिय बिहार के उप मुखे मंत्री तरिमान सुसील कुमार मोदी जी हम ऐसे बेक्टि को आमंत्रित करना चाहते है ऐसे मुख्या चित्थी को आमंत्रित करना चाहते है जिनके नाम पूरी जिनकी सोरे गाथा जिनके किये गए कारियों को पूरा भारत पूरा वीश्व जिनको याद करेगा पुरा भारत की जनता जिनको पुरे भारत को एक भारत बनाने का जिसने संकल्प लिया है जिसने काम किया है जिनको भले ही परतम ग्रिह मंत्री लोह पुरुस के रुप में जाने गए लेकिन दूसरे ग्रिह मंत्री सोरे पुरुष के रुप में जाने जाएंगे जिनकी सोरे गाथा गानी जाएगी आयते सोरे पुरुष मानने नहीं है स्री अमीद साहजी को हम आमन्तित करते हैं आए हम विहार वासियों को थंबोधित करें माने स्री अमीद साहजी अमी साह जी जिन्दाबाद! मजपर उपस्तीत बिहार प्रदेश अध्यक्स स्रिमान संजय जैस्वाल जी बिहार के उपमुख्य मंत्री स्रिमान सुशिल मोदी जी बिहार के प्रभारी और राष्ट्य महामंत्री भाई भुपेंदर यादव जी नंद किसोर यादव जी मंगल पांडे जी श्री प्रेम कुमार जी, हमारे संगठन मंत्री श्री नागेन जी, श्री सिवनारायन जी, यहाँ पर मेरे साथ उपस्तित केंद्रिय मंत्री मंदल में मेरे साथी सांसद, श्री रवी संकर जी, नित्यानंद राय जी, अस्विनी चौबे जी, आरके सिंग जी, से नवाज हुसेन जी, राजी उप्रता प्रूडी जी, और आज भारत के रादनीति के इतियास में पहली वर्चुल रेली के अंदर उपस्तित बिहार के सभी प्यारे कारे करता भाईों और बेनों, आप सभी का मैं भारतिय जन्ता पार्टी की ओर से स्वागत करता हूं। सबसे पहले, कोरोना की महामारी के अंदर, जिन लोगों ने देश और विश्व में अपनी जान गवाई हैं, वो सभी के परिवार जनों के पती मैं संबेदना व्यक्त करता हूं, और इस्वर को प्राथना करता हूं, कि जिनकी जान गई हैं, वो सभी को अपने सरण में ले और चीर सान्ती उनको प्रदान करें, जो लोग बीमारी से लड़ रहे हैं, और कोरोना के खिलाब जंग लड़ रहे हैं, वो सभी को मैं बहुत-बहुत सुबकामनाय देना चाहता हूं। आप जल्दी जंग लड़कर वापीस आईए और आत्म निर्भर भारत की लड़ाई के अंदर जुड़कर विश्व के अंदर भारत को प्रस्तापित करने का प्रयास करें। और वो करोडो करोना वॉरियर को भी मैं सलाम करना चाहता हूं कि जिनके परिस्रम के कारण, जिनके बलिदान के कारण जो अपनी जान जोखिम में डाल कर सेवा का व्रत हाथ में लिये हूए हैं वो हजारो स्वास्त करμी, लाखो पुलीस करμी और जो अपनी अपनी जगा पर सेवा का भेक लेकर कोरोना की लड़ाई लड़ रहे हैं वो सभी को मैं मन से सलाम करकर उनके समर्पन और सेवाकव एक्णोलेज करना चाहता हूं जिसने 2014 में भी मोदी जी के नेत्रुत में NDA को जनादेस लिया और 2019 में भी मोदी जी के नेत्रुत में NDA को जनादेस लेकर दूसरी बार पूर्ण बहुमत की भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाई है। बहुमत की भूमी, समुद्रगुप्त और कुमार देवी की ये भूमी ये भूमी ने हमेशा भारत का नेत्रुत किया है। और जब कभी भी भारत के मुल्यों के साथ खिलवाड हुआ, लोगतांत्रिक मुल्यों के साथ खिलवाड हुआ, बिहार की जनता से ही भ्युगल बजा और फिर एक बार भारत विजय के रास्ते पर प्रसस्त हो गया आजादी के लडाई में बिहार के नेता बाबु जग जीवन डाम जी राजेंद्र बाबु जैप्रकास नारायन श्री बाबु इस सब के योगदान को हम कैसे बुला सकते हैं और आजादी के बाद भी जब कॉंग्रेस पार्टी की नेता स्रीमती इंदीरा गांदी ने आपात कार डाल कर लोकतंत्र का घला घौंटने का प्रयास किया ये बिहार की जनता ने ही जेपी के नित्रूत में आंदोलन करकर फिर से एक बाल लोक तंत्र को प्रस्ताफित करने का काम किया था आज मैं जोर्ड साब और राम्मन और लोहिया जी को भी याद करूंगा क्योंकि ये दोनों की कर्म भूमी भी बिहार रही ही ये बिहार की भूमी ने ब्रश्टाचार परिवारवाद वन्सवाद के खिलाप हमेशा लड़ाई लड़ी और स्यामार्जिक न्याय के चंडे को हमेशा के लिए बुलंद किया मित्रो आज मैं जब आपके सामने वर्चिवर रेली के माध्यम से आपके सामने बात करा हूँ कुछ लोगों ने अभी ठाली बजाकर ये रेली का स्वागत किया है मुझे अच्छा लगा कि देर सवेर मोधी जी की अफिल को उन्होंने माना और कोरोना के खिलाप ठाली बजाकर जंद के अंदर वो जूड गये कुछ लोगों ने कुछ लोगों ने इसको बिहार की चुनावी सभा कह कर करा मैं सभी वक्र द्रष्टा लोगों को कहना चाहता हूं इस रेली का चुनाव से कोई स्नान सुतक का संबन नहीं है भारतिय जनता पार्टी है जो लोग तंत्र में विश्वास रखती है जन समवाद में विश्वास रखती है जन संपर्क में विश्वास रखती है अब जब कोरोना की महामारी के सामने हम सब लड़ हैं कैसे संपर्क हो सकता है तो क्या सब अपने घर पे बैठे रहे हैं हम ज संसकार को बचाहे रखना चाहते हैं मैं जगत प्रकास नड्डा जी भारतिय जनता पार्टी के राष्ट्री अध्यक जी को बहुत बहुत बधाई देता हूं कि 75 वर्चुल रेली के माध्यम से देज भर की जनता का हर मंदल तक संपर्क करने का उन्होंने जरिया प्रदान किय वर्चुल रेली है देश की करोडों की जनता को कौरोन का खिलाब जंग के अंदर जोडने के लिए उनके होसले बुलंद करने की रेली है आत्म इस्वास से भरपूर, आत्म निर्भर, जगमगाता भारत बनाने के नरेंद्र मोधी के हवान के साथ देश की जनता को जोडने की रिली है जो वक्रद्रश्टा लोग इसमें भी राजनिती देखना चाहते हूं मैं उनको पुछना चाहता हूं किसने रोका है वही आपको दिल्ली में बैट कर मौच करने की बज़े पटना से दर्भंगा तक एक वर्चुल रिली ही कर ले दे किसने रोका था मगर मैं इन पर ज्यादा समार समय जाय करना नहीं चाहता मित्रो नड़ा जी ने भारतिय जनता पार्टी के कई नेताओं के माध्यम से देश में 75 वर्चुल रेलियों को आयजित किया है और मुझे भरोसा है ये वर्चुल रेली के माध्यम से न केवल भारतिय जनता पार्टी के करोडो कारकता परन्तु करोडो करोडो की देश की जनता का संपर्क करकर आत्म निर्बर भारत की हमारे मोदी जी के आहवान को हम सफल बनाने के लिए चूट जाएंगे जनता को भी जोडेंगे और कोरोना के खिलाब जो लड़ाई मोदी जी ने छेड़ी है इसमें विज़ाई होकर भारत फिर से एक बार आत्म इस्वास के साथ आत्म निर्भर भारत के रास्ते पर चल पड़ेगा इसलिए मैं सभी कारेकरता को कहता हूँ कि कुछ वक्रद्रिष्टा लोग कुछ भी कहे हमें हमारे रास्ता चलित करने की जरूरत नहीं है हमें हमारे रास्ते पर चलते जाना है और हमारे लक्स तक हमारा संगर्स चालू रखना है मित्रो आज इस्रेली के माध्यम से बिहार के लाखो कारे करता और जनता भारतिय जनता पार्टी के इस मंच के साथ जूरी है मैं सभी को मन पूर्वक प्रणाम करना चाहता हूँ क्योंकि जब कभी भी भारती जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी जी बिहार की जनता के सामने अपनी जोली लेकर वोट मांगने आये मोदी जी की जोली को आपने वोटों से भढ़कर पूर्ण बहुमत दोनों बार दिला है और वो पूर्ण बहुमत जो आपने दिया जो विश्वास दिया मोदी जी को जो सहास बंदाया मोदी जी पर आसिरवात दिये इसी का परिणाम है कि पूरा पूर्वी भारत नकेवल बिहार पूरा पुर्वी भारत आज विकास के रास्ते पर चल पड़ा है 2014 में मोदी जी ने कहा था कि भारत का विकास अब तक चला उसमें पश्चिमी भारत और पूर्वी भारत के विकास के अंदर बहुत बड़ा अंतर है आजादी के समय GDP के अंदर पूर्वी भारत का योगदान बहुत जादे होता थे परन्तु आजादी के बाद कुछ इस प्रकार से सरकारे चली जिसने पूर्वी भारत को पून तया देखा नहीं इसके विकास से अपना मुँँ मोड लिया और परिणा में आया कि पूर्वी भारत पिछड़ता गया मोड जी ने ये छे साल के अंदर करोडो गरीबों के जीवन में प्रकास लाने का एक प्रयास किया है इसका सबसे बड़ा फाइदा अगर हुआ है तो मेरे पूर्वी भारत के लोगों को हुआ है पूर्वानचल के लोगों को हुआ है बिहार के लोगों को हुआ है बंगाल और इस्ता और उत्तर पूर्व के लोगों को हुआ है मित्रो जब मोदी जी ने पहली बार संसत के अंदर कहा कि मेरी सरकार गरीबों के लिए काम करेगी मेरी सरकार दलितों के लिए काम करेगी मेरी सरकार आदिवास्यों के लिए काम करेगी मेरी सरकार पिछडों के लिए काम आधा कि इंद्रिया जी भी गरीबी हटाओं की बात करती थी इंद्रिया जी चली गई गरीबी वहीं की रह गई अगर उनको मालूम नहीं था यह भारती जनता पार्टी का नेता नरेंद्र मोदी के बोले हुए वचन है वो जो बोलते हैं वो करते हैं और आज देखते देखते आईउसमान भारत के तहट देश के 50 करोड लोगों को 5 लाग तक की सारी स्वास्त सुविदाए प्री आप कोस्ट देने का काम नरेंद्र मोदी जिने करकर 50 करोड लोगों के जीवन में एक उजास भरने का काम किया है उजाला भरने का काम किया है अज 50 करोड लोग चाहे छोटा बच्चा बिमार पढ़ जाए बुड़ी मा बिमार पढ़ जाए बुड़े पिताजी बिमा अपना operation free of cost मोदी जी की आई समान भारत योधना के तहट कराकर अपने जीवन को नई दिशा देने का काम किया है उजुला योधना के तहट 8 करोड से ज़्यादा माताए बेहने आज घर के अंदर चुला क्या धुआ नहीं सहन करती है कोई बुरी आदत नहोने के बावजुद 400 सिग्रेट जितना दुआ हमेशा उनके फेपड़े के अंदर चला जाता था और अकाल ही वो अपने आयुष्चा को समाप्त करती थी मोदी जिने आठ करोड घरीब माताओं के घर में घैस का सिलिंडर भेज कर उनके घरों को दुए से मुक्त करने का काम किया है हमारे बिजली मंत्री यहां बैठे हैं धाई करोड लोगों को धाई ही साल के अंदर सौभागय योदना के तहट बिजली पहुचाने का काम किया साट साल की आजादी के बाद 20,000 गाओं ऐसे थे जहां पर बिजली नहीं पहुची थी और धाई करोड घर ऐसे थे जिनके घर में उजला नहीं था अंधेरा था लाल टेंड जलानी पड़ती थी अब लाल टेंड का जमाना गया है LED बल्ब का जमाना आया है धाई करोड घरिबों के घर में आज LED बल्ब जगमगा रहा है उनके जीवन को भी जगमा रहा है कई माता है बेहने बचियां घर में स्वचाले न होने के कारण अपने आपको सर्मसार में सुद कर दस करोड घरों के अंदर स्वचाले भेज़कर मोधी जी ने केवल सर्म को दूर करने का काम किया है उनको सनमान दिलाने का काम किया है उनके आत्मवी स्वास को बढ़ाने का काम किया है और उनके अच्छे स्वास्त की भी जिनता की है प्रदानमंत्री आवास्योधना के तहद हमने लक्स रखा है जब भारत आजादी की 75 वी साल गिरा मलाय मनाएगा इस देश में कोई भी व्यक्ति ऐसी नहीं होगी जिसके पास घर नहीं होगा हमने धाई करोड लोग भारत का सन्मान दुनिया के अंदर आसमान तक बढ़ाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया एक जमाना था कि हमारी सरहोदों से कोई भी घूस जाता था हमारी सिमाओं के साथ छेड़कानी करता था हमारे जवानों के सर काटकर ले जाते थे और दिल्ली के दर्बार में पुल्वामा हुआ मगर यह नरेंद्र मोदी सरकार थी भारती जनता पार्टी की सरकार थी कुछी दिनों में सर्जीकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक करकर घस में घूस कर डंडित करने का काम भारती जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया और इसके साथ ही भार की रक्षा करने के लिए सक्षम है तो उसमें तीसरा नाम हमारे महान भारत का जोड़ने का काम किया और नरेंद्र पराजनादेश दिया, फिर से मोधी सरकार बनी, ज्यादा सीटों से बनी, ज्यादा बहुमत के साथ बनी, एंडिये के साथीओं को भी सीट ज्यादा मिली और एक 19 से नई पारी की सुरुआत हुई, भित्रों कही ऐसे मसले थे जिसको 70 साल से कोई छूने की हिम्मत नहीं करता वो मसले देश की एक्ता, खंडित्ता और देश की सुरक्षा के साथ जुड़े हुए, नरेंद्र मोधी जी ने 5 अगस्त को धारा 370 और 35 को समाप्त करकर कस्मीर को हमें ऐसा के लिए भारत के साथ जोड़ने का काम है, और भारत का बच्चा-बच्चा, मित्रों भारत का वीडियो से कहते थे, जहां हुए बलिदान मुकर जी, वो कस्मीर हमारा है, वो महेज नारा नहीं था, आज कस्मीर हमारा हो चुका है, वो बात को मोधी जी ने सब को टिपल तलाग एक ऐसा मसला था, करोडों मुसलिम माताय और बहने, अपने आपको अपमानित महसूस करती थी, उनको उनका अधिकार नहीं मिलता था, वोट बैंकी लालच के कारण कोई इसको टिपल तलाग को हटाने की हिम्मत नहीं करता था, उननीस की सरकार सुरू होते ही, रवी संकर भाई यहां बैठे हैं, बील लेकर आए, और राज्यसभा लोकसभा में दोनों के अंदर, मो केवल भारत में, दुनिया भर में चाहते थे, कि जहां पर प्रभुश्री राम का जन्म हुआ था, वही पर एक भव्य राम मंदीर का निर्मान हो, डेड़ सो साल से मसला अधालतों के अंदर, इधर उधर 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 घुमता रहता था, क्योंकि सरकारों की मनसा ही नहीं थ कि यह मसला अपने अंजाम तक पहुचे, नरेंद्र मोधी सरकार आई, सरकार ने सटिक पक्स रखा, जज्जमेंट आ गया, स्री राम जन्मुभी निर्मान का रास्ता प्रसस्त हुआ, और मोधी जी ने पिछले ही सत्र के अंदर, श्री राम जन्मुभुमी के लिए एक ट् जब से विवाजन हुआ, कई लोग अपना समान, अपना धर्म, अपना परिवार बचाने के लिए, इस देश के अंदर सरन दी, मगर उनको कोई पुच्ता ने जा, वादा था उस वक्त हमारा, कि आपको सन्मान मिलेगा, आपको नागरिक्ता मिलेगी, समान वहवार मिलेगा हम आपको अपना मानेंगे, मगर वो लोगों के साथ, वहाँ तो अन्याय हुआ ही हुआ, इसके साथ-साथ यहाँ पर भी अन्याय हुआ, और सिटिजन्सिप एमेंडमेंट एक्ट लेकर, आए मोदी जी और देश के अंदर करोडों जो हमारे सरनार्थी भाई थे, उनको ना हम घरिब कल्यान के रास्ते पर चले, आवास, बिदली, एलपीजी सिलेंडर, बैंक एकाउंट, स्वास्त की सेवाएं, यह सब तो हम 14-19 में ही दे चुके थे, इस बार सरकार की रचना होने के साथ ही, मोदी जी ने फिर से एक बार जल सकती मंत्राले की रचना करकर, जल जी सुद्ध पीने का पानी पिलाने का एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए, जीस पर करोडो रुपय का खर्च होने वाला है, वित्रो, पानी जीवन के लिए बहुत महतोपूर्ण, हमारे सरीर का दो तिहाई इस्सा पानी है, अगर पानी ही दूसित है, पानी ही तो सरीर स्वस्त नहीं रह सकता, जो मेट्रों सहरों में रहते हैं और बोटल का पानी पिते हैं, सुध पानी पिते हैं, इनको ये पिडा की मालूमात नहीं पड़ेगी, मैं गुजरात से आया हूँ, 1200-1200 फीट नीचे पानी चला गाया है, पानी के अंदर फ्लोराइड आय है, ऐसे एरिया में मैंने युवाओ को देखा है, 25 साल के युवाओ के बाल सफेद हो जाती है, रीड की हड़ी टेड़ी हो जाती है, और धीरे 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 जीवन के साथ संगर्स करने का उसका समता खतम हो जाती है, मोदी जीने 25 करोड ऐसे लोग जिनके घर के अंदर के नेता राहूल गांदी चुनाओं में बहुत जोर जोर से बोलते थे, उनका एक स्टाइल है, उनको किसी एंजियों ने कहा है, जोर से बूलने से जादे वाट मिलते हैं, हमेशा जोर से बोलते हैं, और कहते थे किसानों का कर्ज माप करो, कर्ज माप करो, मैं उस वक भी उ कर्ज माप किया है दावा है कि इतना हुआ मेरे पास इसाब किताब नहीं है मैं इसमें जाना उनको सच मान लेते हैं कि साड़े तीन करोड़ लोगों का साथ हजार करोड़ रुपय का कर्ज माप हुआ मोदी जी ने किसान सन्मा निधी के माध्यम से साड़ा नौ करोड किसानों को बहत्तर हजार करोड रूपया सीधा इसके बैंक अकाउंट में डाला और अब ये हमेशा के लिए जाने आपने दस साल के अंदर साड़े तीन करोड किसानों के लगबग साठ हजार करोड रूपया दिया हम हर साल की साड़े नौ करोड किसानों को छे हजार रूपया देने वाले हैं मित्रो किसान, मद्दूर, छोटे दुकांदार, असंग डिक शेत्र के मद्दूर इनके लिए पैंसन की योधना सुरू की छोटे व्यापारियों के लिए व्यापारी बॉर्ड का घठन किया CDS, Chief of Defense, इसकी चर्चा तो बहुत होती थी किसी में हिम्मत नहीं थी इसको करने की सभी सेनाओ कोई तिनों हमारे विंग को विश्वास में लेते हुए CDS की रचना की और आज CDS काम कर रहे हैं वन ड्रेंक, वन पेंशन का वादा भी पहली ही टम में हमने समाप्त कर दिया था और लगबग लगबग 400 नए एक लब ये आवासिय विध्यलय आदिवासी बच्चों के लिए बनाने का संकल्ब नरेंद्र मोदी जी ने दिया मित्रों, एक बात बहुत सुर्खियों में नहीं आई है कॉंग्रेस सरकार RCEP की चर्चा चालू करकर गई थी RCEP का व्यापार करार होता तो आज हमारा छोटा व्यापारी, छोटा उद्यमी, MSME, किसान, मचली पकड़ने वाला मच्छवारा के सब तबाह होने वाले के, नरेंद्र मोदी जी ने धर्टा के साथ नेने किया जो मेरे छोटे किसान के हितका नहीं, जो मेरे छोटे व्यापारी के हितका नहीं जो मेरे छोटे उद्यमी के हितका नहीं है, जो मेरे मच्छवारे के हितका नहीं है इसके साथ भारत कभी जहां नहीं सकता और हमने आर्शेप से अपने आपको अलग करकर भारत के समान को फिर से एक बार दुनिया के पटल पर रखने का काम किया और आर्शेप समझेते से बाहर निकले मित्रो अभी धेर सारा विपक्स कोरोना के काल के अंदर अभी-अभी मैंने टीवी पर देखा थाली बजा रहे थे मोदी जी की अपील पर मैं सब को कहना चाहता हूं कि आप नुक्स निकालते हैं कोई यहां से स्विदन का इंटर्वी लेता है कोई यहां से किसी का इंटर्वी लेता है कोई अमरीका में इंटर्वी लेता है वगर मोदी जी ने पूरे भारत को जोड़कर एक मजबूत लड़ाई ये वैस्विक मह हमारी के सिल खिलाफ लड़ने का नेतर उत्रप्रदान किया मित्रों मैंने लाल बादूर सास्त्री जी के बाद कोई भी एता नेता नहीं देखा है जिसकी अपील पर पुरा देश एक जूट होकर आजाए जनता कर्फियू जनता कर्फियू भारत के लोकतांत्री की तियास के अंदर स्वणी मक्सरों में लिखा जाएगा कि देश के एक नेता की अपील पर कोई पुलिस बलका उप्योग किये बगर पूरे देश ने घर के अंदर रहकर अपने नेता की अपील का सन्मान किया चाहे उन्होंने थाली और गंटी बजाने का कहा चाहे दिया जलाने का कहा चाहे सेना के जवानों ने आकास के अंदर उड़कर सभी कोरोना वोरियर का सन्मान करने के लिए आकास असमान चे पुस पर बरसाने की बात करी इस सब करकर मोदी जी ने कुछ लोगों ने इसको रादनितिक प्रफोगंडा कहा मगर जो कह रहे हैं वो वक्रदर्ष्टाओं को मालूम नहीं है कि रादनितिक प्रफोगंडा नहीं है इस देश को एक बनाने की मुहिम है और मैं आज सभी कारेकरताओं को सभी बिहार की जंटा को कहने आया कि अब तक राष्ट्रिय महामारिया जब आती थी कुद्रती आपडाय आती थी सिब सरकारे इसके खिलाप लड़ती थी पहली राष्ट्रिय महामारिय ऐसी है कुद्रती आपडाय है जिसमें सरकार तो लड़ी ही लड़ी सरकार क्या नेत्रू तो लड़ा ही लड़ा इसके साथ 130 करोड भारती एक जूट होता है एक राष्ट एक जन एक मन ये नारों को चरितार करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया और मित्रो इसी का परिणाम है कि विश्व के आंकडे देखते हैं तो इतने बड़े 130 करोड की आबादी के इतने बड़े आकार वारे अपाने महान देश को बहुत सुरक्सित महसूस करते हैं कई सर्वे हुए कोई कहता है 84 प्रतिसट लोगों ने देश के स्वागत किया मोदी जी की सराना की है कोई कहता है 94 प्रतिसट लोगों ने किया परन्तु एक बाद मिर्विवाद है कि देश की 130 करोड की जनता मोदी जी के साथ एक कोरोना की लड़ाई में चट्टान की तरह साथ है और इसी का परिणाम है मोदी जी का जो जनता को जोडने का कौसल है जो उनकी विदा है उसी का परिणाम है 230 करोड लोग एक साथ आज ये लड़ाई को सफलता के साथ लड़ रहे है मित्रो मैं बिहार के कारकताओं के सामने हूँ बिहार की जनता के सामने हूँ मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोगों ने बिहार के जनता को गुमरा करने के लिए बहुत सारा किया है परन्तु मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि बिहार अपने आपको इस सब बातों से अलग रखे बिहार की जनता और विशेशकर प्रवासी मद्दूर अपने आपको इन बातों से अलग रखें पुरा देश आपका सनमान करता है मैं आज इस मंद से कहना चाहता हूँ इस मंद से एकनोलेज करना चाहता हूँ देश का कोई भी हिस्सा हो चाहे मुंबई हो, दिल्ली हो, हर्याना हो, गुजरात हो, करनाटक हो, तमिलनाड हो जो विक्सित है इसकी नीव में जाएंगे तो मेरे बिहार के प्रवासी मद्दूर के पसिने की महेंकाती है बिहार के व्यक्ति का पसिना इस देश के विकास की नीव में पड़ा जो लोग अपमानीत करते हैं उनको मालूम नहीं है कि बिहार के प्रवासी मद्दूर का जज़बा क्या है वो एनालिसिस नहीं कर पाते हैं कि मोधी जी ने प्रवासी मद्दूरों को सुरक्षित रखने के लिए कितना काम किया है जब से कोरोना की महामारी आई सब जीलो के अंदर, अभी स्वास्थत की व्यवस्थाय नहीं बनी मोधी जी ने वीडियो कॉंफरेंस करकर सभी प्रदेश के मुख्यमंत्रियों को कहा कि जहां जहां प्रवासी मद्दूर है यूपी का है बिहार का है ओरिशा का है बंगाल का है नौर्थीश का है उसको सन्मान के साथ रखा जाए इनके कैम्प बनाये जाए इनकी भोजन की व इसे ही मद्दूर दीन के दिन जब पूरी व्यवस्ता चौक चोबंध होने लगी जीलों के अंदर स्वास्त सिवाएं पहुचने लगी उनकी ट्रेनिंग हो गई कॉरंटाइन सेंटल बन गए ऑक्सिजन के सिलिंडर पहुचे उसके बाद एक मई से ट्रेनों की आवाजा ही प्रवाशी स्रमीक स्रमीक ट्रेन नाम दिया गया और मित्रो मुझे कहते हुए आज हर्स है कि लगबक सवा करोड लोगों को सुरक्षी थूप से वहाँ पहुचाने का काम भारती जन्ता पार्टी की नरेंडर मोधी सरकार ने किया है तकलिप पड़ी है, कई ऐसे ध्रस्च भी आ है जो मन को विहवल कर देते थे, कुछ लोगों ने धहर्य खोकर पैदल चलना सुरू किया, उनके लिए भी स्टी बस से चलाई गई, जैसे ही दूसरे तीसरे दिन मालूम पड़ा, स्टी बस लेकर उनको नद्दी के रेलवे स्ट पर पहुचा है, वहां से टेने चलाई, ध्रीलवे के अंदर 85% खर्चा भारत सरकार ने उठाए, 15% खर्चा राज्य सरकारों ने उठाए, कॉरंटाइल के अंदर रखने का कैसे खर्चा जैसे सूसिल जी ने बताया, सभी राज्य सरकारों ने उठाए, और जब वापस कि अपने अपने घर में सुरक्षित पहुंचे हैं कि मुझे कोई आपती नहीं है इसमें भी अगर विपक्स को रादनिती करनी है तो अगर मैं उनको इतना ही पूछना चाहता हूं भला आपने क्या किया अभी-अभी मैं देखता था बिहार के एक नेता बयान दे रहे थे भा कोई छोटा मूटा काम नहीं था सवाक रोड लोगों को देश के एक कौने से देश के दूसरे कौने तक पहुचाना हजारो ट्रेने चलाई गई ट्रेन के अंदर भोजन देगा दिया गया स्वास्त की चिनता कि गई उनको पानी दिया गया, उनको कॉरंटेल सेंटर के अंदर स्वास्त परिक्षन किया गया, इनके कॉरंटेल सेंटर के अंदर भूजन की वियोस्ता कर दी गई और बसों के माध्यम से घर तक पहुचाने की वियोस्ता कर दी गई बहुत बड़ा प्रयास था और मैं मानता हूँ और आज इस मंच से देश के प्रधान मंत्री को अभिनंदन देना चाहता हूँ कि सम्वेदना के साथ एक काम उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया है मित्रों घरीब लोगों के लिए एक करोड़ गरीश बहुत बड़ा पैकेज लगबग मोदी जी सिर्फ घरीबों के लिए लेकर आए और बीस लाख करोड़ पैकेज बुरुहद पैकेज भी लेकर आए जो हमारे जीडिपी का दस प्रत्सत इस्सा है मैं किसान सनमान ने दी दिया बिहार में 69 लाख लोगों को 1180 करोड़ उपिया के अंदर सरकार से सीधा किसान के खाते में गया जंदन खातों में 20 करोड जंदन खाते हैं देश में बिहार के अंदर 2.38 करोड जंदन खातों में सिर्फ बिहार के अंदर 3545 करोड उपया भारती जंता पार्टी की नरेंदर मोधी सरकार ने बिचा है सामाजिक सुरक्षा का Pen Gill एक्स्क्रा दिया गया लगबाग 36 लाग लोग हैं और 36 लाग लोग बिहार के इनको 3564 करोड दिया गया है उजोला योदना के तर तीन खेस के सिलिंडर दे गये बिहार में 84.4 लाग लोगों के पास उजोला घेस का सिलिंडर है लगबाग 630 करोड उ पुजोला गैस के सिलिंडर देए कुल बिहार के अंदर ही मैं सिर्फ बिहार कांकडा कहता हूं कि आद बिहार की जंता से बात कर रहा हूं चार करोड लोगों में 5720 करोड रुपया सीधा बैंक के अकाउंट में पहुचाने का काम यह भारती धंता पार्टिंग में पूछना चाहता हूं वक्रद्रश्टा विपक्स को आपने क्या किया है आपके समय में भी आपदा है एक व्यक्ति बताए जब बिहार के अंदर 57 करोड रुपया सीधा बैंक के अकाउंट में पहुचा है पीडियेस के माध्यम से देश के 80 करोड से ज्यादा लोगों को खाध्यान पहुचा है बिहार के अंदर लगबग 6,000 करोड रुपय का अनाज बेजा गया कूल बिहार के अंदर 6,000 करोड रुपय का अनाज और 5720 करोड रुपया अकाउंट में भेजकर 11,744 करोड रुपया वहां पहुचने का काम भारते जंता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने किया है और अब नरेंद्र कोई ने अभी अभी गत क्याबिनेट के अंदर ने ने दिया कि एक देश एक रासनकार बिहार, उत्तपदेश, औरिशा के मदूर देश के कई हिस्सों में काम करते हैं रासनकार घर पे होता है उनको सस्तानाद नहीं मिलता है क्योंकि घर पे भी चाहिए बुड़ी माँ वह बच्चे वहाँ पत्नी वहाँ उसको भी चाहिए बगर उसको नहीं मिलता वो अपना पेट काटकर महंगा अनार लेकर खाता है अब हमने कर दिया कि एक देश एक रासनकार में बिहार में भी परिवार रासन उखा पाएगा और वो सूरत में रहकर मुंबई में रहकर भी अ दोनों जगे मोदीजी का सस्कान है इस डिजिटल इंडिया की जो कल्पना की है वो इसी का नतीजा है और मैं आज पूछना चाहता हूं कि उत्तरप्रदेश और बिहार की सरकारों ने प्रवासी मद्दूरों के लिए इतना किया है कॉंग्रेस जरा बता दे कि उनके लोगो लड़े लोगों को जोडा उनको सावद किया स्वास्त की सुविधायें भी बढ़ाई और मोदीजी ने जंता का हौसला भी बढ़ाया इसके साथ साथ हमने व्योस्थाएं भी करिए पक्सा पक्सी से दूर रहकर किसी भी पार्टी की सरकार हो मोदीजी ने पांच वार जंस कर आये हैं इन नेत्रूतों की दूर दर्सिता का परिणाम है इन नेत्रूतों की सफलता का ध्योतक है और इन नेत्रूतों के प्रती देश की जनता की विश्वास का ध्योतक है मित्रों मैं बिहार सरकार के मुख्यमंत्री स्रीमान नितिस कुमार और हमारी पार्टी के उपमुख्य मंत्री हमारे नेता स्री सुशिल मोधी को भी रदय से बदाई देना चाहता हूँ बिहार सरकाने भी कोरोना पिडितों के लिए काम करने में कोई कसर नहीं चुड़ी मित्रो लगबग लगबग लाभार्ती 21 लाग लाभार्ती के खाते में 210 करोड रुपिया बेजा राशनकाट धारकों के खाते में 1141 करोड बेचा सामाधिक सुरक्सा पैंस्टनर के खाते में 1070 करोड बेजा राज्य के बाहर से फसे निवासी के खाते में 203 करोड बेजा, ककसा एक से आट के चातरों के खाते में 321 करोड रुपिया बेजा, क्षतिपूर्शी किसानों के खाते में 417 करोड रुपिया बेजा, फसल सहायता के मद में 270 करोड रुपिया बेजा, मध्यान बोजन की रासी लॉकडाउन के दोरान 338 करोड ज्यादा आबंटित की प्रखंड स्तरिय कॉरंटाइन सेंटर की संचालन में 777 करोड उप्या बेजा कॉराना की जाज और साजनों की उपलब्दी में 703 करोड खर्द किया और 55 तरफर 160 करोड के माज साबून और सैनेटाइजर का वित्रण किया कुल मिला कर बिहार जैसे राज्य जिसके पास बहुत बड़ी लिबर्टी नहीं है उसने भी खजाना खोल कर मन खोल कर 8538 करोड रुप्या कोरोणा की लड़ाई के अंदर लोगों को सिधा पहुचाने का काम किया है मैं इसलिए बताता हूँ कि नितिज जी और सुसिल जी दोनों प्रस्यदी करने में थोड़े कच्चे हैं वो रोड पर खड़े रहकर विरोध में थाली नहीं बजाते हैं वो चूप चाप सहायता के लिए काम करने वाले लोग हैं और बहुत अच्छी तरीकी से नितिज कुमार जी के नेतुत में सु कारे करता हैं नाते और देश के ग्रू मंत्री नाते भी उनको दिना चाहता हूं वित्रो मोदी जी ने च्छे साल के अंदर बिहार के लिए धेर सारा काम किया है यह नई टम के अंदर ही हमने 20 लाग करोड का जो पैकेट दिया इससे बिहार के सहज सबजी मचली दूद और ये खेती को बढ़ावा मिलेगा पसुपालन को सत प्रतिस्य टिकाकरन से मदद मिलेगी 10,000 करोड उपया माइक्रोफूड एंटरप्राइज को दिया इसमें मखाना को हमने रखा है उत्पादन में पहले स्थान पर जो अभी मखाना है इसके क्लश्टर डेवलप करने के लि बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है लगबग मदुमक्खी पालन के लिए हमने 500 करोड रूपया दिया है और MSM जिसका फाइदा बिहार जैसा प्रदेश सबसे ज्यादा उठा सकता है लगबग 3,000,000 करोड की बैंक यरेंटी भारत सरकार ने दी है और 20,000 करोड का हमने फ मैं आज इसाब लेकर आया हूँ वो 1,25,000 करोड में से क्या हुआ मार्ग निर्मान के 54,000 करोड ग्रामिन सडक के 14,000 करोड रेलवे के 9,000 करोड हवाई अड़ो के सुधार के लिए 27,000 करोड परेटन के लिए 600,000 करोड कौसल विकास के लिए 15,000 करोड पेट्रोलियम और घैस के लिए 21,000 करोड बीदली के लिए 16,000 करोड सिक्सा के लिए 1000 करोड और स्वास्त के लिए 600 करोड डिजिटल बिहार के लिए और 450 करोड का खर्च हम समाप्त कर चुके हैं और काम जमिन पर दिक रहा है यही बताता है कि जो मोदी जी कहते हैं वो करते हैं और मोदी जी ने जो कहा था सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास इस सुत्र को इस सवा लाग करोड के पैकेज से चरिता अर्थ करने का काम किया बैरोनी रिफाइनरी की समता बढ़ाई गई लगबग 14,000 करोड बैरोनी स्तिक फर्टिलाइजर के अंदर 7,083 करोड रुपे का पूना निर्मान का खर्चा किया बैरोनी के अंदर प्रोरिल पोफिन यूनिट की स्थापना की नहे 1200 करोड लगाए बैरोनी रिफाइनरी में BS6 फ्यूल को कार्यान मीट किनने के लिए और 1500 करोड लगाए 670 किलोमीटर लंबी जगदीशपूर हल्दिया पाइपलाइन परियोधना को 2300 करोड रुपे के माध्यम से शुरू किया गया परादी फल्दिया दुर्गापूर लगीपी पाइपलाइन का विस्तार सुरू किया इसके लिए 1800 करोड अबंटित किये नहे चाही ने 48 यूद्ना में 54700 करोड रुपिया अबंटित किया प्रमुक नदियो गंगा सोन कोशी के सेतू का निर्मान चालू है कई जगे पून होगा है जक्सिन बिहार को उत्तर बिहार से जोडने वाला मोकामा से सिमरिया का पूल 8 किलोमेटर लंबा पूल इसके लिए 1161 करोड रुपिया देकर काम प्रारम होगा है पत्ना गंगा ग्रामिन सड़क योदना के तहट 22,500 किलोमेटर की सड़क 13,000 करोड रुपिय से चालू हो गई है बहुत गया में आयम की स्थापना कर दी ही गई है पूसासित कुसी विश्वजिया केंद्रों को केंद्रिय विश्वजिया बना दिया गया है कुसी के लिए लगबग बांबू और पसु सिमन केंद्र का 130 करोड का सेंटर बनाया गया है एरपोर्ट में 1200 करोड सी की लागत से पतना एरपोर्ट का विस्तार हो रहा है दरभंगा में 100 करोड की रासी से नया एरपोर्ट तयार हो रहा है स्वास्त में दरभंगा में इम्स बनाने की हमने की है पत्ना भागलपूर दरबंगा मुझब प्रफूर और गया मेडिकल कॉलेज को अपडेट करने के लिए 600 करोड रूपया खर्च गया गया है नमामी गंगे के तच 5,000 करोड रूपया के खर्च से पत्ना के अंदर सीवेट ट्रेट प्लांट की शुरुवाद कर दी गई है और 9,000 करोड रूपया रेलवे में लगबक 700 किलिमिटर की लाइन के लिए खर्च गया गया है और यही बताता है कि एक लाग 25,000 करोड रूपय का हमरा जो प्यकेज था उसको हमने वास्तव विक्ता में बदलने का काम किया है नित्रूप और NDA की सरकार जो नितिज जी के नेत्रूत में सूसिल जी के नेत्रूत में चलती है मैं आज वक्रद्रष्टा लोगों को परिवारवादी लोगों को कहना चाहता हूँ जरा अपना चहरा आएने में देख लिए जब आपकी सरकार थी 90 से 2005 तक तब 3.19 प्रतिसद आपका विकासदर था नितीजी के नित्तुत में 11.3 प्रतिसद तक पहुचाने का काम एनडिये की सरकार ने की बजेट का आकार अब 23,800 करोर छोड़ कर गए थे सुसिल जी वित मंत्री है 2,11,761 करोर तक बजेट को पहुचाने का काम एब भारतिये जनता पार्टी और एनडिये की सरकार ने किया है प्रतिव्यक्ति आए 1.12 प्रतिसद थी जिसको 4.8 प्रतिसद विकासदर के रेफरेंस में किया कुरुशी विकासदर 2.35 प्रतिसद पिछड चोड कर गए थे आज 8.5 प्रतिसद पर हम ले गए हैं वक्की सड़के थी आज 96 प्रतिसद सड़कों को पका कर दिया है ग्रैक रूसी विकास्तर 3.9 प्रतिसद छोड़ कर गए थे आज 12.2 प्रतिसद तक हमने पहुचा है पुंजी गत्व्याय 340 करोड तक सिमित था अज 21,058 करोड प्या पुंजी गत्व्याय करने का काम एंडिय की सरकार ने किया है और राजकोशिय गाटा 6.2 छे पॉंट 2 प्रतिसद आपकर कर गए थे हमने उसको काबू मुलेते हुए 2.7 प्रतिसद पर लिया है और उध्योगिक विकास्तर नेगेटिव था और उध्योगिक विकास्तर को हम 17 प्रतिसद तक लेकर आए और मैं सभी को कहना चाहता हूं हम लाल टेन यूग से लेडी यूग तक आए हैं लूट एन ओडर से लॉइन ओडर तक की यात्रा हमने काटी है लाठी राज से कानून लाड तक आए हैं जंगल राज से जंता राद तक पहुंचे हैं बाहुबल से विकास बल तक पहुंचे हैं और चाला उटाले से डीबीटी तक की यात्रा नरेंद्र मोदी जी ने सफलता फुर्वक काती और लालू जी की पार्टी को मैं कहना चाहता हूं कि जीस प्रकार से हमने विकास का एक नया मार्ग प्रसस्त किया है इसके लिए आपके पास कोई आंकडे हो तो जरूर बताई गया मित्रो बिहार के अंदर देश के अंदर मोदी जी के नित्रूत में भारतिय जन्ता पार्टी के नित्रूत में एंडिये ने ब्रश्टाचार तुर्ष्टी करण और परिवारवाद को समाप्त करकर रख दिया है जादी चाती वादी रादनीती को हमने हमेशा के लिए पूरा क काम ये भारती जनता पार्टी की सरकार ने की है मित्रो भाजपा की सकती संगठन है मैं भाजपा के सभी कारेकताव को कहना चाहता हूं मुदी जी का हवान है जब तक कोरोना के खिलाब लड़ाई चल रही है सेवा ही हमारा संगठन है ये मंत्र के साथ हर कोरोना पिरी के साथ ह बिहार में चुनाओ है बिहार में चुनाओ है मुझे भरोसा है कि स्रीनितिस कुमार के नित्रुत में दो तिहाई बहुमत के साथ NDA की सरकार बने प्रांतु अभी समय रादनिती करने का नहीं है हम सब मोदी जी के नित्रुत में कोरोना के खिलाब जंग के अंदर लग जाए जंग में जुड़े और आत्म इस्वास से जगमगाता आत्म निर्भर भारत बनाने के हमारा जो मोदी जी का अहवान है वो अहवान को सफल करने के लिए तन मन धन से अनेक समय अनेक महिनों तक का करने का हम संकल्प ले यही आप सबसे अभ्यत्ना है आप सभी को भी पहली वर्चुल रेली के अंदर सामिल हुने की बहुत-बहुत बधाई और आप सबको भी बहुत-बहुत सुपकामना है धन्यवाद आप सब्सक्राइब मैं सबी अपने यहां अपस्तित् अब करता हूं यहां जो जहां उपस्तित है वहां पर खड़े हो करके और संकल्प लेने का का म करें अब संकल्प दिलाने के लिए संकल्प के लिए अपना हाथ आगे करके संकल्प लेंगे इसके लिए आप सब मानिय धिवेश जी को आगड रख करता हूं कि आपकर के वो संकल्प दिलाएं मैं बोलते जाओंगा आप मेरे पीछे दोराते जाएंगे मैं मान्य प्रदान मंत्री जी के आवावन पर आप निर्वर भारत की लक्ष प्राप्ती हेतू संकल्प लेता हूँ कि मैं भारत के सम्मिधान द्वारा निर्देशित नागरिक कर्तवियों का पालन करूंगा मैं राष्ट्रिय एकता की भावना लोक्तंत के मुल्यों समता मूलत समाज के निर्माण सर्व धर्म संभाव वा मुल्य आधारित राजनी दी को समाज में प्रुच्चाहित करूंगा मैं देश के स्थानी उत्पादों के निर्माण को सुच्चाहन देने के लिए मिशन के रूप में कारे करूंगा यता संभव लोकल उत्पादों को ही खरीदूंगा मैं कोविट की महामारी से लड़ने के लिए समाजिक जागरुता स्वास्त्य एवन सुच्चता के अभियान को आगे बढ़ाऊंगा भारत माता की जैए भारत माता की जैए अब मैं धन्यवाद देने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी के परदेश महामंत्री पुर्व सांसक तर्मान जनक चमार्जी को जब मैं अभियान को